Hello everyone, this is Siddharth Patel. Welcome to Magnet Brains. Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहां पे आपको क्लास केजी से लेके class 12 तक पढ़ाया जाता है और यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। ऐसा नहीं है कि दो चैप्टर आपको फ्री में दे के बाद में कोई फ़ी या कोई सब्सक्रिप्शन मांगा है। यहाँ पे आपको सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड की जाती है। साथ ही साथ आपको एक चीज़ और बता दी जाए कि Magnet Brains पे एनटीएससी, ओलंपियाड और Magnet Brains हिंदी मीडियम भी चैनल स्टार्ट हो गया है, जहाँ पे हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स को बहुत हेल्प मिल जाती है। सो आप इन सारी चीज़ों के बारे में अपने फ्रेंड्स वगैरह को बताइए। साथ ही साथ Magnet Brains की ये है आपकी पूरी ह्यूमैनिटीज़ की टीम जो कि जोरों शोरों से मेहनत करती है वीडियोस बनाने में, सो दैट आप एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर कर सके और अपने माँ बाप का नाम रोशन कर सके। सो, आज के इस वीडियो में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, हम लोग पढ़ेंगे इंडस्ट्री बेस्ड ऑन आउटपुट्स या फिर प्रोडक्ट कह लो। अगर आपको ध्यान हो तो प्रीवियस दो वीडियो से हम लोग क्या बात कर रहे हैं, हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ manufacturing industries पढ़ रहे हैं। और क्लासिफिकेशन ऑफ manufacturing industries में हम ऑलरेडी क्या पढ़ चुके हैं, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं industries बेस्ड ऑन साइज। तो मैं इसको लिख सकता हूं कि हमने ऑलरेडी बात कर ली है industries बेस्ड ऑन साइज के बारे में। इंडस्ट्री बेस्ड ऑन साइज में हमने क्या देखा था, इंडस्ट्री बेस्ड ऑन साइज में हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके थे cottage and household industry, small scale industry और लार्ज स्केल इंडस्ट्री। ये तीनों इंडस्ट्री क्या होती है, इनका क्लासिफिकेशन हम ऑलरेडी पढ़ चुके थे। फिर उसके बाद में हम क्या पढ़ा था, <clears throat> उसके बाद में हमने बात की थी industries based on raw materials, industries based on raw materials या फिर इनपुट्स कह सकते हैं, raw materials slash slash input, ठीक है, industries based on raw material slash inputs. यहां पे हमने क्या देखा था, agro based industry, mineral based industry, chemical based industry, forest based industry और एक और कौन सी थी, एनिमल बेस्ड इंडस्ट्री। ये पांच क्लासिफिकेशन हमने इसमें देखा था। सो, अब बारी आती है किसकी, अब बारी आती है इंडस्ट्री बेस्ड ऑन प्रोडक्ट। हमने पहले रॉ मटेरियल के बारे में बात की थी और अब हम बात करेंगे इंडस्ट्री बेस्ड ऑन प्रोडक्ट्स, ठीक है, कि प्रोडक्ट के बेसिस पे क्लासिफिकेशन जो होता है उसके बारे में बात करेंगे। सो बेसिकली यहाँ पे हम लोग बात करेंगे बेसिक industries और कंज्यूमर गुड्स industries के बारे में हम लोग समझने वाले हैं। बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, बहुत ही इजी टॉपिक है, आपको ज्यादा लोड नहीं लेना पड़ेगा, पांच मिनट में सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। You have seen some machines and tools made up of iron or steel. The raw material for such machines and tool is iron and steel, which itself an industry.
The, the industries whose products are used by the other goods by using them as a raw materials are basic industry. अब देखो यहाँ बेसिकली कहना क्या चाह रहा है, आप कुछ सोचिए कि आपने देखा होगा कि जो बड़ी-बड़ी industries होती है उसमें जो मशीन्स होती है वो आयरन और स्टील की बनी होती है, लेकिन आयरन और स्टील ऑलरेडी एक पहले से एक इंडस्ट्री है, ठीक है। आपको पता है कि जो मिनरल्स है आयरन, उससे हम वो मिनरल्स से आयरन और स्टील इंडस्ट्री बनती है, ठीक है। सो आयरन और स्टील ऑलरेडी एक इंडस्ट्री है, लेकिन ये इंडस्ट्री दूसरी इंडस्ट्री को मदद कर रही है आगे काम करने में, ठीक है। ये जो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है ये दूसरी industries को मदद कर रही है आगे काम करने में। कैसे मदद कर रही है? क्योंकि आयरन और स्टील की ही मशीन्स बन रही है। ये जो आयरन और स्टील्स है इन्हीं की बाद में मशीन बन रही है, तो ये क्या हो गया, बेसिक गुड हो गया। मतलब कि अगर कोई एक ऐसी इंडस्ट्री जो कि दूसरी इंडस्ट्री को मदद कर रही हो आगे काम करने में, वो हो गया बेसिक इंडस्ट्री। एक बार फिर से क्लियर करता हूं, अगर किसी को समझ में नहीं आया हो थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालो। आयरन और स्टील इंडस्ट्री ऑलरेडी एक इंडस्ट्री है, ये मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री है, ठीक है। आपको भी पता है कि आयरन और स्टील बनाए जाते हैं, मतलब ये एक ऑलरेडी इंडस्ट्री है। लेकिन ये जो आयरन और स्टील इंडस्ट्री है ये दूसरी industries को भी मदद कर रही है। कैसे मदद कर रही है कि आप जो मशीन्स वगैरह देख रहे हो ये आयरन और स्टील की बनी होती है, तो जो आयरन और स्टील इंडस्ट्री है ये दूसरी industries को मदद कर रही है, ठीक है। सो एक इंडस्ट्री जो कि दूसरी इंडस्ट्री को मदद कर रही है वो हो गई है बेसिक इंडस्ट्री। क्लियर है, समझ में आ गया कि बेसिक इंडस्ट्री क्या है। अब एक बार फिर से पढ़ो। You have seen some machines and tools made of iron और स्टील। आपने बहुत बार देखा होगा कि बहुत सारे मशीन और टूल्स जो हैं वो आयरन या स्टील के बने होते हैं, बिल्कुल बने होते हैं। आपने बहुत सारी फैक्ट्रीज मशीन में देखा होगा, आप फार्मास्यूटिकल या कोई भी आप जाते हैं फूड प्रोसेसिंग वगैरह में, तो जो बहुत सारे मशीन्स होते हैं वो आयरन और स्टील के बने होते हैं बिल्कुल। The raw material for such machines and tool is iron and steel, which itself is an industry. अब वो जो दूसरी जो इंडस्ट्री है उनका रॉ मटेरियल तो आयरन एंड आयरन एंड स्टील हुआ। आयरन एंड स्टील कैसे हुआ उनका रॉ मटेरियल? क्योंकि आप मानिए कि अगर वो मशीन नहीं होगी तो उन फैक्ट्री में काम कैसे चलेगा। जैसे कई बार अगरबत्ती बनाने की भी पता है मशीन्स आती है, अगर आप बड़ी-बड़ी अगरबत्ती की फैक्ट्री में जाएंगे ना तो उसमें भी बहुत बड़ी-बड़ी मशीन्स आती है। तो जो मशीन्स होती है वो आयरन और स्टील आयरन और स्टील से बनी है। अब अगर वो मशीन नहीं होगी तो अगरबत्ती कैसे बनेगी? तो आयरन और स्टील जो है वो दूसरी इंडस्ट्री के लिए एक तरीके से रॉ मटेरियल का काम कर रहा है कि अगर ये वाली इंडस्ट्री नहीं होगी तो वो इंडस्ट्री तो ऑटोमेटिकली काम ही नहीं करेगी। इसलिए इस इंडस्ट्री को हम बेसिक इंडस्ट्री कहते हैं। क्लियर है? ये वाली चीज आपको समझ में आ गई है।
अब बारी आती है <coughs> कंज्यूमर गुड क्या होता है। The consumer good industry produce goods which are consumed by customers directly. For example, industry producing breads and biscuit, tea, soap, ठीक है, papers for writing, television etcetera. ये कुछ ऐसे गुड्स होते हैं जो कि कंज्यूमर डायरेक्टली इनको कंज्यूम करेंगे, ठीक है। चिप्स वगैरह हो गए या फिर अगर हम देखें कि ब्रेड वगैरह हो गई तो इनको हम डायरेक्टली कंज्यूम करेंगे, इनको डायरेक्टली हम खाएंगे या कुछ भी डायरेक्टली हम लोग कंज्यूम करेंगे। सो ये हो गया कंज्यूमर गुड इंडस्ट्री, जिनको कि हम डायरेक्टली कंज्यूम कर रहे हैं वो इंडस्ट्री क्या हो गई, वो हो गई कंज्यूमर बेस्ड इंडस्ट्री। क्लियर है? बेसिक इंडस्ट्री वो है जिसमें कि एक इंडस्ट्री दूसरी इंडस्ट्री के लिए बेस बन रही है, एक इंडस्ट्री दूसरी इंडस्ट्री के लिए रॉ मटेरियल का काम कर रही है। जैसे कि जो आयरन एंड स्टील है, आयरन एंड स्टील अपने आप में एक इंडस्ट्री है, लेकिन वो दूसरी इंडस्ट्री के लिए रॉ मटेरियल है। रॉ मटेरियल कैसे है? क्योंकि आयरन एंड स्टील की मशीन्स हैं उनकी इन फैक्ट्री में, और आयरन और स्टील की मशीन से ही उनका प्रोडक्ट बनेगा। सो एक इंडस्ट्री दूसरी इंडस्ट्री के लिए रॉ मटेरियल का जो काम कर रही है वो हो गई बेसिक इंडस्ट्री, और वो गुड्स जो कि <coughs> कंज्यूमर डायरेक्टली कंज्यूम कर रहे हैं वो हो गई कंज्यूमर गुड्स इंडस्ट्री। क्लियर है? ये वाला कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया है। इतना सा ही कॉन्सेप्ट था, इतनी ही सी ही आपको चीजें समझनी थी। थोड़ा सा बेसिक <coughs> इंडस्ट्री में आप, आपको प्रॉब्लम हो सकती है, बट इतनी सी ही चीज़ आपको समझनी थी, जो कि मुझे उम्मीद है आपको पूरी अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। सो Magnet Brains के वीडियोस आप लोग यूट्यूब से तो एक्सेस कर ही सकते हैं, बट बहुत बार ये होता है कि आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पाते हैं, तो उसका सोल्यूशन भी Magnet Brains लेके आया है, वो है Magnet Brains की वेबसाइट। Magnet Brains की वेबसाइट पे पहुंचने के लिए सिंपली आप लोग गूगल पे जाइए, गूगल पे आप magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नजर आएगा। यहाँ नीचे दिया गया होगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज। यहाँ CBSE English medium, NTSE olympiad, CBSE state board Hindi medium, सारी चीजें आपको Magnet Brains पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल मिलेगी। आप जैसे ही CBSE इंग्लिश मीडियम में जाते हैं, आप जैसे ही class 12 पर क्लिक करेंगे, class 12 पर क्लिक करने के बाद class 12 के जितने भी सब्जेक्ट्स पर वीडियोस बन गए होंगे वो सभी स्क्रीन पर होंगे। अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको class 12 का geography नजर आएगा, और जैसे ही आप class 12 के geography पर क्लिक करते हैं वैसे ही आपको class 12 geography के सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोस आपको स्क्रीन पर दिखेंगे। और यहाँ पे जो वीडियोस होंगे ये वीडियोस आपके ncert बुक के अकॉर्डिंग होंगे, और यहाँ पे जो वीडियोस होंगे वो चैप्टर वाइज फॉर्मेट में अरेंज होंगे, एंड चैप्टर वाइज में भी टॉपिक वाइज आपको यहाँ पे वीडियोस अरेंज मिलेंगे। So it is up to you, अगर आप यूट्यूब से कंफर्टेबल है तो आप यूट्यूब से पढ़िए, लेकिन अगर आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पा रहे हैं तो आप वेबसाइट के माध्यम से अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहां पे क्लास केजी से लेके class 12 तक पढ़ाया जाता है, और यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। सो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को शेयर कीजिए, Magnet Brains के बारे में बताइए अपने स्कूल में, कॉलेजेस में, ट्यूशन्स में, भाई बहनों को बताइए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।